नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फिजिकल एजुकेशन विद अनिल में मैं आपका होस्ट अनिल चौधरी लेके हैं उन्हें वीडियो तो दोस्तो आज हम 2016 फिजिकल एजुकेशन TGT एक्जाम पेपर को सॉल्व करेंगे यह प पिछली एक्जाम्स में ऐसे कोशन हैं कुछ-कुछ जो इस एक्जाम्स में भी देखे जा सकते हैं चाहिए वह यूपी TGT हो यह डिटर प्लेस भी हो लेकिन आंसर वही नहीं रहेगा जो पिछली बार आंसर की में था ठीक हैं तो श्टार्ट करते हैं पहले कोशन के साथ तो आपको पता होगा इसका अंसर तो एकदम ए इसका correct answer है unity of the world दुनिया की एकता ठीक है बिल्कूल correct है यही आगे भी कभी आता है कोशन तो यही आपको करना है और मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे paid group से जुड़ना चाहते हैं दो अगस्ट को data अगस्ट को यूपी टीजटी है तो दिन बहुत कम है topic wise mcqs के जरी आप तयारी कर सकते हैं हमारे साथ और 33% की छूट इस टाइम दे दी गई है आध से तो आध से आगे तक जो भी student इस group में जुड़ेगा उसको 33% की छूट मिलेगी क्योंकि दिन बहुत कम बचेते तो हमे भी लगता है कि इतना ज्यादा चार्ज करना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि बहुत सारे students की financial condition इतनी ठीक नहीं है लेकिन वो पढ़ाई अच्छी करते हैं तो उनको मौका जरूर मिलना चाहिए तो आप लोग message कर सकते हैं दिए गए नंबर पर जोइन कर सकते हैं और इस टाइ प्रोवाइड एनी एनरजी तो यह तो बहुत इजी कोशन है विटामीन इसका आंसर है ठीक है अभी इजी कोशन चल रहे है तो इनको मैं describe नहीं करूंगा थर्ड कोशन रीड के हड़ी में पार्शव विचलन को डैश के माध्यम से मापा जाता है तो क्या आंसर है इसका सही बता है आपने बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है स्कॉलियो मीटर ठीक है नेक्स्ट कोशन मैसोमोर्फी की विशेष्टा होती है मैसोमोर्फी इस केरेक्टराइजड बाई तो क्या होता है दोस्तो फोर्थ का आंसर क्या रहे गा है यहां पर सही बता है गर्दन मजबूत और लंबी होती है ठीक है स्ट्रॉंग होती है और थोड़ी सी लंबी भी होती है फिफ्ट कोशन सर्वथम सीखने के सिद्धानतों की खोज किसने की who invented the laws of learning first तो सबसे पहले किसने किये थे यह सही बता है आपने थौन डाइक जीने किये थे बी ऑप्शन एकदम करेक्ट रहेग तो कौन सा है दोस्तों सही बता है आपने एकदम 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 करेक्ट रहेगा 22.90 मेटर इंटू 55 मेटर एकदम करेक्ट है हिंदी में भी अगला कोशन फुटबॉल मैदान का गोल छेतर होता है तो यह कोशन थोड़ा सा अच्छा है यहां पे तो इसका आंसर आप लोग याद रखें डीट में भी ऐसा कोशन दिखाई दे सकता है और अगर आप हमारे टेलिग्राम चैनल से भी तक नहीं जुड़े हैं तो वहां पे जुड़ जाईए आपको सारी जानकारी जो भी अपडेट आते हैं एमसी क्यूज हम करवाते हैं डेली थोड़े बहुत फ्री में तो वह आप वहां से डेली प्रिपरेशन कर सकते हैं उससे अच्छे एमसी क्यूज होते हैं प्रीविएस यह होते है एर्थ कोशन निमली में से क्या अच्छे परिक्षंड का मान डंड नहीं है विच आफ दे सब्सक्राइब करने के परिक्षंड का नाम बताई है नेम दी टेस्ट टू डेटर्माइन दी कार्डिय वस्कुलर एफिशियंसी तो आंसर की में कूपर्स टेस्ट दे रखा है लेकिन आप हार्डवर्ड टेस्ट भी एक करेक्ट आप्शन है दोनों के दोनों हमारे यहां अब एक तरीके से करेक्ट आप्शन बनते हैं आंसर की में कूपर्स टेस्ट है लेकिन ज्यादा करेक्ट आंसर हार्वर्ड टेस्ट ज्यादा रहेगा ठीक है दोस्तों चलते हैं आगे 10th question नियोजन प्रकरिया का प्रथम चरण है the first step in planning processes is process is तो क्या है determining of goal गोल गोल जब त taken from the line तो कौन सी लाइन से ली जाती है सही बता है 25 गजरेखा से ली जाती है एकदम आपने सही बताया है और यह यहां पे अच्छा important question बनता है तो यह आप याद रखें तो होकी से बहुत ज्यादा questions आते हैं paper में क्योंकि होकी हमारा national game माना जाता है है नहीं लेकिन माना जा तो B option एकदम correct रहेगा 42.195 km 13th question किस खेल में 3 second नियम लागू किया जाता है 3 second rule is applied in the game of तो यहां पे आपको पता होगा basketball एकदम correct answer है कोई भी confusion इसमें नहीं होनी चाहिए आपको 14th question खेल की सीर्ष फॉर्म किस पर निरभर करती है sports top form depends on तो किस में निरभर करती है सही बता है physiological limits पर देहिक सीमा पर ठीक है अगर किसी की physiological limits बहुत कम है वो fit नहीं है तो obvious सी बात है वो top form को अचीव नहीं कर पाएगा 15th question सफलता और विफलता गती विदियो को सीखने में किस से संबंदित है success and failure in learning activities are related to तो किस से संबंदित है सही बता है अपने a option एकदम करेक्टर रहा है strength of the urge to achieve प्राप्ती की लालसा की शक्ताखत ठीक है 16th question संस्था की चार दिवारे के भीतर आयोजीत प्रतियोगिताएं है competitions conducted within the four walls of institution are तो इंट्रा मूरल सोती है हमारी चार दिवारों के अंदर ठीक है extra मूरल सोती है चार दिवारी के बहार 17th question एथलेटिक विफ्तित्व की विशिश्ताव में किस से छोड़ कर सभी शामिल है the characteristics of athletic personality includes all except तो क्या है दोस्तो submission आत्म समर्टन नहीं है मतलब कि आपको आत्म समर्टन नहीं करने हैं आपको किसी के सामने नहीं जुकना है 18th question निमलिक्त में से क्या खेल करने करम के पहला कदम है which of the following is the first step in a sports program तो पहला step कौन सा होता है आपने सही बताया planning होता है और planning में पहला step मैंने आपको बता दिया कि goal determine करना कि आप आखिर करना क्या चाते हैं उसके हिसाब से planning होगी 19th question intramural कार्यकरम चात्रों में कैसी भावना उत्पन करता है intramural program creates in students the sense of तो सही बताया involvement बढ़ाता है भागिदारी बढ़ाता है ठीक है 20th question प्रतियोगिता योजना के blueprint को क्या कहा जाता है blueprint of the competition plan is called तो क्या कहा जाता है दोस्तों एक सेगिंड गलती से मूव ओगे स्क्रीन में आपको दिखा देता हूँ दुबारा से तो सही बताया आपने दोस्तों क्या कहा जाता है strategy कहा जाता है यही आपका strategy होते है कहते हैं लो खेलने से पहले coach की चलो अगले match के लिए strategy बनाते हैं कि हम कैसे कैसे दूसरी team को हराएंगे तो वो क्या होता है blueprint होता है कि हम उन्हें कैसे खेलने जा रहे हैं एक किसवा question अच्छा question है किस भारतिय कप्तान को ओलम्पिक के दौरान पहली बार जीत के stand पर चड़ने का अफसर मिला विच इंडियन captain mounted on the victory stand for first time during Olympics तो कौन है वो lucky player सही बता आपने B option एकदम correct है जैपाल सिंग एकदम correct option रहेगा यहाँ पे 22 question पहले विशेश Olympic की मेजबानी किस देश ने की which country hosted the first special Olympics ठीक है तो किस ने करी थी दोस्तों सही बताया A America एकदम correct answer है 23 question Olympic का प्रतीक चिन किस ने design किया who designed the Olympic emblem तो किस ने किया था दोस्तों सही बताया आपने एकदम पियर डी कुबर्टिन जी ने एकदम correct रहेगा अगर यहाँ पे year भी पूछ ले तो 1913 एकदम correct कर देना और आपको एक number मिल जाएगा 24 question जिसमें बहुत ज़्यादा confusion रहती है तो भारती Olympic संग के अध्यक्स कौन है who is the president of Indian Olympic Association तो सही बताया अपने एकदम नरेंदर दुरूब बतरा एकदम correct answer रहेंगे यह option 25th question सहर Olympia dash में है the city Olympia is in तो कहाँ पे है Olympia city यह तो बच्चों वाला question यहाँ पे युनान में मतलब की Greece में 26th question 26th question शिक्षा को कुछ हात्रों के अनुकरणिये व्यक्ति के रूप में भी शिक्षा का कौन सा दर्शन परी भाशित करता है which philosophy of education defines teacher as a role model of students तो कौन सा है दोस्तो आइडियलिज्म है वो आधर्शवाद है जिसमें यह कहा जाता है कि आप अपने role model को follow करें उन्हें अपना role model माने जो भी आपको सिखाते हैं कुछ भी इसे डैश में शामिल किया गया physical education is a fundamental right to every citizen is included in तो क्या रहेगा आंसर सही बताए UNESCO चार्टर में ठीक है 28 वा question अब आ जाता है थोड़ा सा अच्छा question होकी का match कैसे प्रारंब होता है how does hockey match starts देखो अगर options सेम आ जाते हैं मेरी बात सुनिएगा यहां पर अच्छी से अगर options सेम आ जाते हैं तो इसमें a option सही कर देना ठीक है मैंने क्या बूला अगर options यही आते हैं तो a option लेकिन आप किसे ठीक करेंगे दोस्तो सही बताया आपने एकदम center pass को ठीक करेंगे क्योंकि rules के हिसाब से अब back pass बंद हो गया है अब front pass plus back pass मतलब कि center से आप किसी भी direction में पास ले सकते हैं तो हाला कि अब यह option में आए गई नहीं center pass ही आएगा तो बिलकुल correctly start करें अपने paper को 29 कोशन भारत में खेल प्रशिक्षक को दिया जाने वाला उच्टम पुरसकार डैश है the highest award given to sports coaches in India is तो काफी easy कोशन द्रोना चार्रे अवार्ड एक ऐसा अवार्ड है जो coaches के लिए सबसे सम्मान अवार्ड है ठीक है 30th question sign के पधे नद्यक्स है एक्स official president of sign is तो यह भी उन questions में से है जो अब आ जाएं तो आपको नहीं करना है तो यूपी टीटीटी दोजा सोला के हिसाब से प्राइम मिनिस्टर आंसर है इसका लेकिन अब ये को आंसर एकदम घलत है यहां पे इसको टिक करके मत आना नहीं त तो आपको अब जो करेक्ट करके आना है वो कौन सा है मैं कई बार सीरीज में करा चुका हूं आपको खेल एंव यूवा संबंदित के इंद्रिय मंतरी ठीक है जैसे इस टाइम पर किरन रिजू जी जी का अगर यहां पर option होता तो हम उस पर टिक कर दी थे तो चैर्मेन की ब बात हो हमारा सी option एकदम करेक्ट रहेगा बाकी किसी को इसमें डाउट हो तो आप साइं की वेब साइट में जाए अब आउट में जाए वहां पर गवर्निंग बॉडी कंपोजीशन नाम से आपका वहां पर option होगा उस पर क्लिक कर पर आप पूरी वह आ जाएगी लिस्ट क कि कौन इस टाइम किसका रोल अधा कर रहा है थाटिफस्ट कोशन विंटर ओलंपिक किस वर्ष में शुरू कए गए थे विंटर ओलंपिक्स वर इंट्रडूजड इन दी एर तो सही बताया आपने 1924 में किये गए थे 32 कोशन निमली कितमे से कौन क्रणिम अभी प्रेना का प्रकार नहीं है विच आफ दी फॉलिंग इस नौट टाइप ऑफ आर्टिफीशल मोटिवेशन तो कौन सा नहीं है दोस्तों सहज क्रिया अब मैं वॉलीबॉल खेलूं और मुझे वह अच्छा लगने लग जाए खुदी और मैं खुदी खेलने लग जाओ तो मेरा खुद पर एक एथलीट को प्रदान किया गया ततकाल उपचार है इमिडेट ट्रीटमेंट प्रोवाइड़ेड टू एन एथलीट अपॉन स्पोर्ट इंजरी इस तो कौन सा ट्रीटमेंट सबसे पहले देना चाहिए और दिया जाता है तो क्रायो थेरपी ठीक है क्रायो थेरपी एक दम करेक्ट आंसर है ठाटी फॉर्ट कोशन जॉगिंग तैराकी और साइकलिंग डैश का एक हिस्सा है जॉगिंग स्विमिंग और साइकलिंग और पार्ट ऑफ तो किसका पार्ट है दोस्तों सही बता है कंटीनियूस ट्रेनिंग आप इसमें देखोगे अगर यह निरं गेम ऑफ तो काफी फेमस के लाड़ी हैं बिलियर्ड से जुड़े हुए हैं अगर आप हमारी सारी वीडियो अभी तक देखते हैं तो इन में से शायद ही ऐसा कोई कोशन होगा जो आप नहीं लगा पा रहे होंगे ठीक दूस्तों चाथिस्वा कोशन फेफोडों की शम्ता उको साधारन ता मापा जाता है लंक्स कैपसिटी यूजुली मेजर्ड वाई तो किस से नापा जाता है सही बता है स्पाइरो मेटर द्वारा नापा जाता है बता रखा है पेपर में थाटी सेवन्थ कोशन पदम शरी पुरुसकार से सम्मानित होने वाले पहले अथलीट कौन थे हूँ वास दी फर्स्ट एथलीट टू बी अवार्ड़िद पदम शरी तो सही बता है आपने एकदम कौन थे मिलखा सिंग जी थे यह हमें इस दुनिया से छोड़के चले गए हैं लेकिन यह लेजंडरी प्लेयर रहे हैं अपने टाइम के और हमेशा एक लेजंड रहेंगे भारतिये स्पोर्ट्स में थाटी एथ कोशन निम्मिलिक में से कौन सा एक गोंड़ श्रोत है विच आप दी फॉलिंग सेकंडरी सोर्स ठीक है तो इसका क्या अंसर रहेगा ट कौन सी गती नहीं की जा सकती है विच आप अगर अच्छे से देखेंगे तो एल्बो जॉइंट में कौन सा इनमें से नहीं हो सकता है तो सही बता है रोटेशन पॉसिबल नहीं है ठीक है चाहिए आप करके देख लेना रोटेशन या आपको घुणन नहीं है पॉसिबल करेक्ट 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 अगर पेपर में आए तो हैंड्री डिडॉन एकदम करेक्ट आंसर ठीक है आपने पड़ा हुआगा त्वेल्थ क्लास की बुक में भी कि यह दे रखा है पर स्ट्यल कर देते हैं अभी गलत शंस्ता वाले तो इन ди Спोट टो गोश biz Tor इस या अर्गजैनिक certains डैश में मदद करते हैं in sports और सबस्क्राइअ और लिल मतलब कोई-विति जो हो सकते हैं कि आपके शूज अच्छे हैं आप कपड़े अच्छे पहनते हो स्वेटिंग कमाती है तो पर्फॉमेंस आपके अच्छी हुरे डाइट भी एक अर्गोजैनिक है डाइट नेचुरल होती है आपके फर्फॉमेंस को बहुत ज्यादा इंक्रीज करती है अगर अच्छी डाइरेक्शन में ली जाए तो इस तरह के की तो यहां पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट रहेगा पढ़ लीजेगा बागी 43 कोशन अर्जुन पुरुसकार प्राप्त करने से वाली पहली प्रथम खिलाडी कौन है वाज फर्स्ट विमेंट प्लेयर टुब रिसीव अर्जुन अवार्ड तो कौन है सही बताया एस डी सूजा डी ऑप्शन एक तुम करेक्ट रहेगा 44 कोशन वालीबॉल में स्मेशिंग इस नाम से भी जानी जाती है किस नाम से जानी जाती है स्पाइकिंग ठीक है इजी कोशन काफी 45 कोशन एक परिस्थिती से दूसरी सिस्थिती में सीखना डैश है लर्निंग फ्रॉम वन सिच्वेशन तू अनदर इज तो कौन सा है दोस्तों सही बताया आपने एक तरांसफर ओफ लर्निंग अधीगम का स्थानतर्ण ठीक है और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो किर पर सब्सक्राइब कर दिये जोस्तों और बैल आइकन सारे लोग दबा दी दिये क्योंकि बहुत सारी कंप्लेंड रहती है कि वीडियो डल जाती है लेकिन पता भी नहीं चलता है त तो एक्टो मॉर्फ आपको पता हूं कि कौन से होते हैं दोस्तों जो कुछ इस तरीके के दिखते हैं मैं आपको बताता हूं आप समझ जाएंगे कौन से होते हैं ठीक है थोड़े से इस टाइप के होते हैं पतले होते हैं पतले होते हैं पूरा शरीर पतला सा होता है तो मेर सा नेरो टाइप का इंसान जाद चोड़ा नहीं 47th कोशन व्याम से संबंदित तना फ्रेक्चर डैश हड्डियों में होता है exercise related stress factors occurs in bone तो संस्था ने इसका बताया in the arm बट ये इतना ज्यादा accurate नहीं है इसकी जगा ज्यादा accurate क्या रहेगा below the knee आपने देखा होगा थोड़ा सा अचानक आप running करने लग जाते हो तो आपके गुटने के नीचे sin bone में बहुत ज़्यादा दर्द होने लग जाता है और उस sin bone के pain के साथ अगर आप running करते रहेंगे non stop तो आपको क्या हो जाएगा stress factor हो जाएगा 48 question bully किस खेल से संबंदित है with which game bully is associated तो किस game से संबंदित है hockey से संबंदित है अगर कोई ऐसी स्थिति आ जाती है गेम में कुछी को चोट लग गई है कुछ बात है technical कोई issue है कि काफी देर तक 10-15 मिनिट तक game को रोक दिया गया है तो उसकी बाद जब game स्टार्ट होगा वो bully तरीके से होगा बुली तरीके में क्या है दो खिलाड़ी आएंगे दोनों टीमों के ball को बीच में रखा जाएगा और whistle बजते ही जो उस ball को दोनों stick पहले strike करेंगी और strike करने के बाद जो भी उस ball को ले जाएगा वो अपना ले जाता जाता गोल मारेगा उसको ठीक है तो यही है आपका bully त यहां पर क्योंकि आपको पता होगा sprinting के जितने भी एथलीट से इंटरवल ट्रेनिंग करते हैं और इंटरवल ट्रेनिंग से स्पीड बनती है ना कि endurance तो ऐसे चीजों को रिलेट करते हूं चलेगे तो कोई confusion रहेगा ही नहीं 50th question निमलिकित में से क्या read की हड़ी के चोट से संबंदित नहीं है which of the following is not the spinal injury तो कौन सी नहीं है एब्रेशन यहां पर नहीं है ठीक है दोस्तो 51st question निमलिकित में से कौन सा event heptathlon में शामिल नहीं है which of the following event is not included in heptathlon तो सही बताया discuss through आपका नहीं है heptathlon में खेल में उत्कृष्ट प्रदशन के लिए दिये जाने वाला पुरुष्कार है the award given for the outstanding performance in sports is तो कौन सा अवर्ड दिया जाता है सही बताया आपने अर्जुन अवर्ड दिया जाता है 53 question राश्य मंडल खेल 2018 में भारत दुआरा कितने स्वेंट पदक जीते गए थे how many gold medals has won by India in Commonwealth Games 2018 तो कितने तो दोस्तो 26 थे बहुत बार करा चुका हूं 54 question इंसुलिन डेस द्वारा स्रावित होता है इंसुलिन इस सिक्रेटेट बाई तो किसके द्वारा स्रावित होता है अगनाश्य इसके बारे में बहुत अच्छे से डेमोंस्टेट मैंने कर रखा है पहले 55th question नीचे दिए गए एक नीचे दिए गए कोड का उप्योग करके सूची 1 और सूची 1 का मिलान सूची 2 से करें match list 1 with list 2 using the codes given below तो सीधा सीधा मैं आपको यहां पर बताना चाहूं तो classroom teaching में हमेशा कौन सा method यूज होता है औरल method यूज होता है ठीक है कक्षा section में कौन सा मौकिक विदी यूज होती है यहां पर ना कि आपका production विदी होती है या आप कह सकते हैं अनुक्रमिक भाग होता है ठीक है दोस्तों तो अगर हम options में देखें तो fourth D मतलब कि D में third match करना है में तो यहां पर आप देखें तो D option एकदम correct है यहां पर आप देख लिजेगा बाकी क्योंकि बाकी जरूर देख लिजेगा क्योंकि आने वाले exams में हो सकता है कि यह पूछ लिया जाए कि जैवलीन throw को सिखाने के लि रहे गए थे तो वह भी करवा देता हूं पहला अंटराष्ट्य योग दिवस कब मनाया गया था वैन वास्ट इंटरनेशनल योग देवास सेलिब्रेटेड तो कब बनाया था तो इकीस जून दो हजार पंडरा को नेशनल गेम ऑफ इंडिया देकि वेसे तो इंडिया का कोई भी नेशनल गेम नहीं है यहां RTI दुआरा पता लगाया गया है लेकिन अगर उप्शन्स में कुछ भी ऐसा नहीं है कि कोई नहीं है ठीक है नन उफ इसका ऑप्शन नहीं है तो आप होकी को टेक करें ज्यादा अच्छा रहेगा आपको एक नंबर मिल जाएगा 58 कोशन मीना शाह किस खेल से संबंदित है मीना शाह इस एस गेम ऑफ तो सारे प्लेयर्स जानते हैं यह तो बैडिमिंटन से डिलेट करती है मीना शाह जी 59 कोशन निमली कि तबे से किसे अनुवन्शिक अनुमोधन माना जाता तो किसे माना जाता है दोस्तो स्पीड को माना जाता है ऐसा कहते हैं कि मतलब कि गती यह कैसी चीज है जो पिता से पुत्र में आती ही है ठीक है 60th question ग्रीवा संधी उधारण है नेक जोइंट इस एन एक्जामपल आफ तो नेक जोइंट का तो मैंने बहुत बार बता रखा है पिवट जोइंट इसका अंसर है पिवट संधी तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी है वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजे इतना लाइक करिए कि मैं मजबूर हो जाऊं second part डालने के लिए तो have a nice day बाबाई